Hubli zone percentile normalisation. तो पूरा का पूरा मैंने रफ में एक घंटे पैंतालीस मिनट के समथिंग में जो टाइम लगा है, चालीस वाला जो चालीस वाला रो स्कोर आ रहा है ना, इसी का ही सिलेक्शन होगा। जिनके भी नंबर ज़्यादा आ रहे हैं ना, देख लेना उनका कैसा होगा। ए वाला बंदा बैठा है, बी वाला बंदा बैठा है, सी वाला बंदा बैठा है, परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा तो किसको ज़्यादा फायदा मिलेगा आप लोग अपनी आंखों से देख के देख के हैरान हो जाओगे। तो देखो बी ए सी, अब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का फायदा किसको मिलना चाहिए, आप खुद देखो। आप लोग यहाँ पे जब पैंतीस वाला चेक करेगा तो पैंतीस वाले की जो परसेंटाइल, पैंतीस वाले की जो परसेंटाइल निकल के आएगी आप लोग, और ये परसेंटाइल कम नहीं है, ये परसेंटाइल कम नहीं है, क्योंकि कोई भी बच्चा हो यहाँ पे इसकी परसेंटाइल देखो कितनी अच्छी है, नाइन्टी प्लस परसेंटाइल है, देखो नाइन्टी प्लस परसेंटाइल है, तो इसका तो भाई साहब फिजिकल में भी पक्का, और यहाँ पे आप लोगों को इसका सब जगह पक्का पक्का है, इसका नौकरी पक्की है इसके लिए, ये मान के चलो आप लोग यहाँ पे, क्योंकि जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन हो रहा है तो आप लोग सोचो जिनका यहाँ पे, मैं तो यहाँ पे कट ऑफ की पचास की बात कर रहा हूँ, इनके तो रो स्कोर यहाँ पे साठ से पैंसठ आ रहे हैं जब परसेंट। आइए दोस्तों, जो आप सब लोगों ने मिलकर महासर्वे किया था हम लोगों ने hubli zone के ऊपर परसेंटाइल स्कोर, स्कोर को लेके और आप लोगों के रो स्कोर को लेके, रो स्कोर के बारे में तो हम लोगों को पता लग गया था किस तरह से यहाँ पे काम चल रहा है, रो स्कोर का कितना मार्क्स आ रहा है, और परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन जो परसेंटाइल स्कोर आया है ना बच्चों का, ये लिस्ट आ चुकी है। और ये लिस्ट आने के बाद में आप लोगों को पता लग जाएगा कि परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन में कितने कितने मार्क्स बढ़ रहे हैं। और यहीं पे ये वीडियो ख़त्म नहीं होने वाली, क्योंकि जो आप सब लोगों का प्यार मिल रहा है ना उसी को ही देखते हुए मैंने आप सब लोगों के लिए यहाँ पे क्या तैयार किया है, आप लोग देख सकते हो। RRC group D exam 2022 Hubli zone percentile normalisation, Hubli zone percentile normalisation, और यहीं पे मैंने लिखा है, और यहीं पे मैंने लिखा है कब तो आप लोगों का परसेंटाइल घटता है नॉर्मलाइजेशन और कब बढ़ता है, इनको मैंने दोनों को आराम से समझाया है, काफ़ी बेहतरीन तरीके से समझाने वाला हूं। और ये आप लोग देख सकते हो पूरा का पूरा मैंने रफ में एक घंटे पैंतालीस मिनट के समथिंग में जो टाइम लगा है, और मैंने सारी चीज़ें यहाँ पर निकालने की कोशिश करी है किस तरह से आप लोगों को फ़ायदा होने वाला है परसेंटाइल का। और जिसके यहाँ पे चालीस वाला जो चालीस वाला रो स्कोर आ रहा है ना, इसी का ही सिलेक्शन होगा। जिनके भी नंबर ज़्यादा आ रहे हैं ना, देख लेना उनका कैसा होगा। मतलब कहने का मतलब है मेरे यहाँ पे आप लोगों का यहाँ पर कम से कम मैं खुद बता रहा हूँ जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन जो खेलेगा खेला आप लोग देखते रह जाएंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो, और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, क्योंकि आप लोगों को पता होगा जो हम लोगों ने मास सर्वे किया है उसकी लिस्ट को भी देखना है। तो hubli zone का परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन को मैं यहाँ पे काफ़ी अच्छी तरीके से समझाने वाला हूँ, और ये सबके ऊपर ही लागू होता है, चाहे आप किसी भी जोन से हो, ये सबके ऊपर लागू होगा जो मैं समझाने जा रहा हूँ। तो आप लोगों का जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन है, जो कि rank iq पे आप लोगों का कभी तो सत्तर हो रहा है, कभी तो किसी के दस नंबर बढ़ गए, किसी के बारह नंबर बढ़ गए, तो इसका क्या चक्कर है पूरा सब कुछ मैं यहाँ पे आप लोगों को समझाने वाला हूँ। तो स्टार्ट कर रहा हूँ, मैं यहीं से स्टार्ट कर रहा हूँ, और आप लोग इसी तरह से सपोर्ट बनाए रखें ताकि मैं आप लोगों को अच्छा अच्छा कंटेंट दे पाऊँ। तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं और सौ प्रतिशत सटीक जानकारी के साथ में देखते हैं यहाँ पे। तो आइए देख लेते हैं। आइए दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होगे अपनी आंखों से, मैं और मेरी आंखों से यहाँ पे आराम से देखिए आप लोग यहाँ पे ए वाला बंदा बैठा है, बी वाला बंदा बैठा है, सी वाला बंदा बैठा है, तीन बंदे हैं यहाँ पे और तीनों का ग्रुप group d का एग्जाम होना है, तीनों का group d का एग्जाम हो, एग्जाम होना है। तो आप लोग आराम से देखो यहाँ पर देख पा रहे होंगे, यहाँ पे मैंने क्या लिखा है, एक तो मैंने डेट लिखा है, एक मैंने शिफ्ट लिखा है, एक मैंने लेवल लिखा है, एक लेवल मैंने मार्क्स लिखा है और ये एवरेज अटेम्प्ट लिखे है ना, ये आप लोगों की शिफ्ट के ऊपर निर्भर करते हैं। आप लोगों ने कितने अच्छे हो, आप लोग क्वालिटी वाले बंदे है या नहीं हो, आप लोगों ने जो नंबर ला रहे हो वो कितने क्वालिटी वाले नंबर ला रहे हो, वो सब कुछ वो सब कुछ के लिए मैंने यहाँ पे किया है। तो आइए देख लेते हैं यहाँ पे। तो सबसे पहले जो पहली कंडीशन है यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होगे, यहाँ पे तीन जने, तीन जने स्टूडेंट है। अब जने मानो चाहे स्टूडेंट मानो, वो आपके ऊपर निर्भर है, आप लोग कुछ भी मान सकते हो। ये ए वाला बंदा है ना, ये भी hubli zone से है, जो बी वाला है ना ये भी hubli zone से है, और जो सी वाला बंदा है ना ये वेस्टर्न मुंबई से है, यानी इसने डब्ल्यू आर मुंबई से फॉर्म डाला है। अब देखते हैं यहाँ पे खेल तो अब खेलेंगे यहाँ पे आप, तो आप लोग ध्यान से देखो, इसका जो एग्जाम हुआ है डेट को 6 अक्टूबर 2022 को इसका एग्जाम हुआ ए का, और बी का जो एग्जाम हुआ 6 अक्टूबर 2022 को हुआ, और सी का यहाँ पे, सी का तो अलग ही धुन चल रही है, वेस्टर्न रेलवे मुंबई में हुआ है 17 सितंबर 2022 को इसका एग्जाम हुआ। तो आप लोग देखिए यहाँ पे जो ए वाला बंदा है उसका आ, कौन सी शिफ्ट में एग्जाम हुआ, इसका भी 6 अक्टूबर को हुआ, इसका भी 6 अक्टूबर को हुआ, इसका फर्स्ट शिफ्ट में हो गया, इसका सेकंड शिफ्ट में हो गया। कहने का मतलब है आप लोग ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करो तो आप लोगों का सेकंड शिफ्ट में बी वाला को हुआ और यहाँ पे फर्स्ट शिफ्ट में ए वाले को हुआ। तो आप लोग ध्यानपूर्वक देख पा रहे होंगे दोनों का ही यहाँ पे, दोनों का ही यहाँ पे एक ही तारीख को एग्जाम हो रहा है, पर शिफ्ट अलग अलग है यहाँ पे। और इसका वेस्टर्न मुंबई का यहाँ पे थर्ड शिफ्ट को हुआ। अभी इसका भी बता दूंगा इसका क्या करना है और इसका क्या करना है, तो आप लोग ध्यान से देखते जाओ। आप ही सब, आप सब लोगों को आराम से सपोर्ट करना है और इसी तरह से मैं आप लोगों के लिए मेहनत करना चाहता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे लेवल, तो पेपर का लेवल देख लेते हैं। जो ए वाला बंदा जो पेपर देने गया था ना, उसका जो पेपर आया था इजी टू मॉडरेट आया था। अब खेल तो अब खेले जाएंगे यहाँ पे। अब कैसे यहाँ पे 40 वाला नंबर, मतलब कैसे 40 वाला 50 पे पूछेगा, कैसे चालीस, कैसे 50 वाला कैसे 60 पे पूछेगा, वो खेल खेलेंगे यहाँ पे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन। तो आप लोग ध्यान से देखो इसका, तो इसका पेपर का लेवल कैसा है, इजी टू मॉडरेट पेपर है इसका। और जो बी वाला है इसका पेपर कैसा है, मॉडरेट टू टफ है, यानी कि काफ़ी ज़्यादा टफ है, बच्चों से क्वेश्चन हिल रहे नहीं, रीजनिंग टफ आ गई, साइंस का बेचारा क्वेश्चन ही नहीं छू पाया, पाँच से दस क्वेश्चन करे पच्चीस क्वेश्चन में से, वहीं पे ही इसका ड्रामेबाज हो गया यहाँ पे, मतलब उसका खेल खत्म हो गया। और सी वाला देखें तो सी वाले का यहाँ पे जो एग्जाम का लेवल रहा है वो ईजी लेवल रहा है। तो पेपर का लेवल के बारे में बात करें तो ए वाला जो पेपर का लेवल रहा है इजी टू मॉडरेट रहा है, बी का मॉडरेट टू टफ रहा है, easy to easy easy level रहा है। तो ऐसे में दोस्तों क्या कह रहा है, जो ए वाला स्टूडेंट है ना, ए वाले का तुम ए वाले ने जो कितना स्कोर कर लिया, इसने कर लिया, आप लोग आप लोगों का जो स्कोर कर लिया इसने बासठ रो स्कोर कर लिया, इसने बासठ रो स्कोर कर लिया। और बी वाले ने जो स्कोर किए हैं, इसने देखो कितने कम स्कोर किए हैं ना, इसने चालीस, इसने चालीस नंबर ला रहा है, ये रो स्कोर चालीस ला रहा है। और सी वाले ने जो स्कोर किए, इसने देखो बहत्तर रो स्कोर कर लिए, यानी कि इसके सौ में से बहत्तर नंबर आ रहे हैं और सौ, सौ में से इसके चालीस आ रहे हैं और है ना, और ये इसके, इसके बासठ आ रहे हैं सौ में से। तो देख लो अब, अब, अब आपकी नज़र में तो बी वाला मर रहा होगा ना, बी वाला मर रहा है आपकी नज़र में, पर देखा जाए असल में तो बी वाला इनसे अच्छा है। इस ये भी इतना अच्छा नहीं है, ये भी इतना अच्छा नहीं है, पर बी वाला काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। अब कैसे अच्छा है आप लोग ध्यान से सुनो। देखो हर शिफ्ट के अंतर्गत इसकी भी एग्जाम हुई है, शिफ्ट फर्स्ट सेकंड और इसकी थर्ड हुई है। तो इसकी शिफ्ट में, इसकी ए वाले ही बंदे की शिफ्ट में जो भी बच्चे यहाँ पे बैठ रहे हैं, तो एक ही शिफ्ट वाले में जो भी बंदा यहाँ पे बैठ रहे हैं तो उसको उसकी शिफ्ट से मतलब होता है, इसको इसकी शिफ्ट से मतलब है, इसको इसकी शिफ्ट से मतलब है, इसकी इसको शिफ्ट से मतलब है। और ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करो यहाँ पे तो एवरेज अटेम्प्ट यही है यहाँ पे शिफ्ट का जो खेल खेलेगा। आप लोगों के, आप लोग कितने क्वालिटी वाले स्टूडेंट हो, आपने कितना अच्छा पेपर टफ आने के बाद में कितनी एक्यूरेसी के साथ में अच्छा पेपर किया है। तो इसका जो एवरेज अटेम्प्ट आया है, अब देखो, अब एवरेज अटेम्प्ट देखो, फर्स्ट शिफ्ट का जो इसका ए का जो एवरेज अटेम्प्ट आया ना, वो बासठ रो स्कोर आया है, वो पैंसठ रो स्कोर आया है, और इसका कितना आ रहा है बासठ, यानी कि एवरेज से भी कम है इसके, तो एवरेज से भी कम नंबर ला रहा है ए वाला। अब जब इसकी, अब देख लो इसकी क्या हालत होगी, इसके नंबर कम हो जाएंगे, अब अब कम कैसे हो जाएंगे अभी पता लग जाएगा आप लोगों को। अब बी वाला को देखो, बी वाले को देखो चालीस रो स्कोर आए हैं, पर इसका एवरेज, एवरेज अटेम्प्ट कितना है, एवरेज अटेम्प्ट का मतलब है यहाँ पे, एवरेज अटेम्प्ट का मतलब है एवरेज स्कोर, एवरेज स्कोर कितना आ रहा है, अटेम्प्ट का अटेम्प्ट की जगह आप लोग यहाँ पे स्कोर कर लो। तो एवरेज स्कोर इसकी शिफ्ट का कितना आ रहा है, सेकंड शिफ्ट का जो एवरेज स्कोर आ रहा है वो पैंतीस एवरेज रो स्कोर आ रहे हैं, तो पैंतीस आ रहे हैं, पर इसके तो चालीस एवरेज स्कोर आ रहे हैं, यानी कि एवरेज से अधिक है ये बी वाला। और सी वाला देखें तो सी वाला भी यहाँ पे देखो पिचहत्तर इसका एवरेज स्कोर आ रहा है और इसका बेहतर आ रहा है, यानी कि एवरेज स्कोर से ये कम है। तो कुल मिला के मैं देखूँ सही से सही से देखने की कोशिश करूँ तो जो ए वाला है ये भी यहाँ पे ये, ये भी कम है एवरेज स्कोर से, सी वाला है ये भी एवरेज स्कोर से कम है, और जो बी वाला है ना ये सही है, ये एवरेज स्कोर से पाँच प्लस पाँच एवरेज स्कोर ज़्यादा है। तो आप लोग ध्यान से सुनो, जब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा आप लोग अपनी आंखों से देखो, अभी मैं आप लोगों को वो दिखा दूंगा जो आप लोगों की क्या है वो है ना, जो महासर्वे के RESULT आए हैं ना, लिस्ट आई है, वो भी मैं बता दूंगा आप लोगों को। यहाँ पे आप लोग ध्यान से देखने की कोशिश करो, जो आप लोगों का एवरेज स्कोर से अधिक जो नंबर आए हैं यहाँ पे, एवरेज स्कोर से इसके भी कम है, इसके भी कम है, तो ये भी इसका भी इतना, इस, इस, इतना भी स्कोर नहीं बढ़ेगा और इसका भी कम बढ़ेगा। इसको देखो आप लोग, एवरेज से, एवरेज से अधिक है इसके, पैंतीस से इसके चालीस एवरेज स्कोर आ रहे हैं। तो आप लोग ध्यान से देखो, अब फायदा किस किस को मिलेगा, आप लोग ध्यान से सुनो। तो देखो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का क्रम, तो B A B A B C का परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा तो किसको ज़्यादा फायदा मिलेगा, आप लोग अपनी आंखों से देख के देख के हैरान हो जाओगे। तो देखो बी ए सी। अब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का फायदा किसको मिलना चाहिए, आप खुद बोलेंगे, बताओ परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन को किसको ज़्यादा फायदा मिलेगा। पेपर के लेवल पे देखो आप लोग यहाँ पे एवरेज, एवरेज स्कोर के बेस के ऊपर देखो किसका एवरेज स्कोर अच्छा है, तो आप लोग बोलेंगे बी का अच्छा है, तो भाई साहब बी को सबसे ज़्यादा परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का फायदा मिलेगा, बी को परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का सबसे ज़्यादा फायदा मिलेगा, फिर ए को मिलेगा यहाँ पर, फिर यहाँ पे आप लोगों को सी को मिलेगा। तो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन का जो फायदा होने वाला है सबसे ज़्यादा बी को होने वाला है। क्यों? क्योंकि इसका पेपर तो टफ आया था और टफ आने के बाद में इसका जो एवरेज, एवरेज, एवरेज स्कोर आया है शिफ्ट का वो 35 आया है, पर इसका तो 40 आ रहा है एवरेज स्कोर से, तो इसका सिलेक्शन पक्का और इसका सिलेक्शन पक्का, तो नौकरी पक्की। अब वो कैसे पक्की आप लोग खुद अपनी आंखों से देखो, आप लोगों को पता होगा, आप लोगों को पता होगा hubli zone की, hubli zone की 6 अक्टूबर वाली शिफ्ट किस लेवल पे आई है। बच्चों के यहाँ पे उनतालीस नंबर आ रहे हैं, किसी के 40 नंबर आ रहे हैं, तो बताओ उस 40 वाला का सिलेक्शन होगा नहीं होगा। 40 वाला का सिलेक्शन डिपेंड करता है आप लोगों की एवरेज स्कोर कितना आ रहा है आपकी शिफ्ट का। अगर आप लोगों की एवरेज स्कोर की शिफ्ट का यहाँ पे 35 आ रहा है और आप लोगों के 40 आ रहे हैं एवरेज स्कोर से, तो डेफिनेटली आप लोगों का सिलेक्शन हो जाएगा। यानी कि जो एवरेज स्कोर क्या बताता है, यहाँ पे जो आप लोग एवरेज स्कोर से ऊपर ये अधिक नंबर लाए तो ये क्या बता रहे हैं, ये ये बता रहा है कि मैं क्वालिटी वाला बंदा हूँ और मैं काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ा हूँ, तो ये आराम से इसका सिलेक्शन हो जाएगा। और यहाँ पे जो इनका सबसे कम नंबर देखे यहाँ पे, हालांकि जो सी वाले हैं इनके एवरेज स्कोर से कम नंबर है। अब कम नंबर है, जब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा तो सबसे ज़्यादा फायदा आप लोगों को बी वालों को मिलेगा, फिर ए वालों को मिलेगा, फिर सी वालों को मिलेगा। इसी तरह से आप लोगों का जब rank iq के, rank iq के ऑफिशियल डाटा देखने के लिए जाएंगे, अब देखो ये तीन बंदे हैं आप लोगों को यहाँ पे, तीन बंदे, इसको ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करो। rank iq के तीन ए बंदे, बी बंदे, सी बंदे हैं। अब ये rank iq के ऊपर डाटा देखने जाएंगे, अब ये rank iq के ऊपर डाटा देखने जाएंगे, ये भी rank iq पे चेक करेगा, rank iq की ऑफिशियल वेबसाइट खोल लेगा ये, तो बी वाला चेक करेगा तो बी वाला rank iq पे चेक करेगा, ए वाला चेक करेगा तो सी वाला चेक करेगा। तो देखना सी वाला भी कुछ है, बी और ए वाला भी कुछ है। क्यों? क्योंकि इनके, इनके बासठ है और किसी के बहत्तर है एवरेज, यहाँ पे नंबर आ रहे हैं इनके। अब खुद देखो आप लोग यहाँ पे जब 35 वाला चेक करेगा तो 35 वाले की जो परसेंटाइल, 35 वाले की जो परसेंटाइल निकल के आएगी आप लोग खुद हैरान हो जाओगे, इसके परसेंटाइल में 15-15 का अंतर होगा। तभी तो आप लोग देख पा रहे होगे जब rank iq के यहाँ पे, rank iq का मैं दिखाना चाहूंगा यहाँ पे कितना कितना बच्चों के यहाँ पे एग्जाम ये नंबर आ रहा है, देख लो यहाँ पे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन में कितना कितना अंतर देखने को मिला है, आप लोग खुद देखो अपनी आंखों से। इसका देखो यहाँ पे 50 से 60 इसका रो स्कोर है, परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन कितना है 80 से लेके पिचासी परसेंटाइल है। ऐसा क्यों? तो ऐसा इसलिए इसका, इसका जो एग्जाम हुआ था 6 अक्टूबर को हुआ था और ये हुबली से था, और इसका जो एग्जाम हुआ था फर्स्ट शिफ्ट में हुआ, जो कि थोड़ी बहुत टफ भी आई थी। तो आप लोग देख पा रहे होगे यहाँ पे मैं कहना क्या चाहता हूँ, मैं कहना ये चाहता हूँ आप सब लोगों से यहाँ पे पूरा का पूरा खेल परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन को होने वाला है। बस आप लोगों की शिफ्ट टफ आई है। अब मान लो आप लोगों की शिफ्ट टफ आई है, एक तो टफ है और फिर भी 40 नंबर ला रहे हो, तो ये मान लो सिलेक्शन पक्का है आप लोगों का, कोई का बाप भी नहीं रोक सकता आप लोगों को सिलेक्शन होने से। तो ये सारा कुछ था जो मैंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत करी, लगभग लगभग मुझे यहाँ पे एक घंटा, एक घंटा और 45 मिनट के समथिंग मुझे लगा यानी कि पौ-, पौने दो घंटा के मैं ये मैंने बनाया ताकि मैं आप सब लोगों को समझा पाऊँ। अब मैं बात कर लेता हूँ यहाँ पे जो हमारी लिस्ट आई है ना, इस लिस्ट के बारे में आप सब लोगों से मैं बात कर लेता हूँ आखिरकार लिस्ट क्या है। तो ये जो लिस्ट आई है ना आप लोग सब लोगों के सामने, ये लिस्ट देख रहे हो, ये आप लोगों की लिस्ट है, परसेंटाइल बेस के ऊपर लिस्ट है। काफ़ी सारे बच्चों के यहाँ पे 40 नंबर के यहाँ पे रो स्कोर 50 दिखा रहा है, 50 वाले रो स्कोर के यहाँ पे 65 दिखा रहा है, 65 जो रो स्कोर आए हैं उसके यहाँ पे 85 दिखा रहा है, और किसी के स्कोर यहाँ पे 70 आए हैं तो उसकी परसेंटाइल 99 भी दिखा रहा है। ये आप लोगों से मैं कह रहा हूँ, आप लोग अपनी आंखों से देख रहे हो। तो आइए ये लिस्ट आ चुकी है आप सब लोगों के यहाँ पे। तो पर hubli zone का यहाँ पे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन देख लेते हैं। और सबसे पहले क्या करते हैं, hubli zone का यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम लोग, यहाँ पे जो आप लोगों का जनरल हो, जनरल कैटेगरी हो, आप लोगों का ओबीसी कैटेगरी हो, और आप लोगों का ईडब्ल्यूएस कैटेगरी हो, और एससी कैटेगरी हो, और एसटी कैटेगरी हो, ये सारी कैटेगरी का हम लोग यहाँ पे परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन देखने वाला है, कितना कितना नंबर आ रहा है। और आप सब लोग अपने यहाँ पे रो मार्क्स को मिला लेना, क्योंकि मैं दोनों ही बताने वाला हूँ आप लोग यहाँ पे। तो कितने आप लोग देख सकते हो दोनों ये यहाँ पे आप लोगों का एक तो सीरियल नंबर है, एक सबमिट डेट है, यानी कि आप लोगों के जो सर्वे कब किया गया था उसकी डेट है ये, और आप लोगों का यहाँ पे अ, किस जोन से आप, किस जोन का है, यहाँ पे hubli zone का है, शिफ्ट है बच्चों की यहाँ पे फर्स्ट सेकंड थर्ड है, और ये डेट है आप लोगों की यहाँ पे कब कब एग्जाम हुई, और ये परसेंटाइल स्कोर है, और ये आप लोगों का रो स्कोर है यहाँ पे कितना आ रहा है, और ये कैटेगरी है। तो आइए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग जनरल का देख लेते हैं। तो जनरल का देखने के लिए सबसे पहले हम लोग सीरियल नंबर 10 पे जाते हैं। सीरियल नंबर 10 पे जाते हैं तो जनरल पे आप लोग देखो, सीरियल नंबर 10 को देखो आप लोग यहाँ पे खुद अपनी आंखों से देखो, सीरियल नंबर 10 है इसका, और इसका बीस, बीस अक्टूबर को हम लोगों ने सर्वे किया था, और ये इसका जो आ रहा है थर्ड शिफ्ट में एग्जाम था, 6 अक्टूबर को एग्जाम था, और इसकी परसेंटाइल देखो आप लोग यहाँ पे 80 से लेके 80 से लेके 85 परसेंटाइल बनी है। 80 से लेके 85 परसेंटाइल कब बनी है इनकी, जब 55 से 60 नंबर लाखा है, 55 से 60 नंबर पे जनरल कैटेगरी वालों की, जनरल कैटेगरी वालों की 55 से 60 में आप लोग देख पा रहे होगे 80 से 85 परसेंटाइल बनी है। और ये परसेंटाइल कम नहीं है, ये परसेंटाइल कम नहीं है, क्योंकि कोई भी बच्चा हो यहाँ पे जिसकी परसेंटाइल यहाँ पे 70 से ऊपर बन रही ना, 70 से ऊपर परसेंटाइल बन रही है, वो यहाँ पे रनिंग कर, रनिंग कर दे रहा है। और यहाँ पे जिनकी परसेंटाइल यहाँ पे 80 से लेके 85 परसेंटाइल के बीच में आ रही है तो उसका तो आप लोग सोच सकते हो, उसने तो यहाँ पे उस, उसका तो पूरा का पूरा ये है, उसका डीवी मेडिकल भी पक्का है यहाँ पे, यानी कि उसका पीटी में तो सिलेक्शन होगा होगा, उसका फाइनल में भी सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि इतनी अच्छी परसेंटाइल लाना वो काफ़ी अच्छी बात होती है। यानी कि रो स्कोर आप लोगों के अधिक, कुल मिला के मैं बात करूँ आप लोगों के रो स्कोर अधिक तो आप लोगों की परसेंटाइल भी अधिक, और रो स्कोर कम तो परसेंटाइल भी आप लोगों की कम। तो ये सारा का सारा सिनोरियो चल रहा है। अब कैसे सिनोरियो चल रहा है आप लोग यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखो। तो सीरियल नंबर मैंने आप लोगों को 10 बता दिया, अब सीरियल नंबर आप लोग 41 देख लेते हैं। तो सीरियल नंबर आप लोग 41 देखोगे तो भाई साहब देखते ही आप लोगों की आंख फट जाएगी। आप लोग खुद देखना है यहाँ पे किस किस तरह से परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन हो रहा है और कैसे दस दस नंबर यहाँ पे इंक्रीज हो रहे हैं आप लोगों के। तो सीरियल नंबर आप लोग देखो यहाँ पे सीरियल नंबर आप लोग इकतालीस देखो और आप लोग देख सकते हो 20 अक्टूबर का सर्वे है, 6 अक्टूबर को एग्जाम है और 80 से लेकर पिचासी परसेंटाइल है। और ये 80 से लेकर पिचासी परसेंटाइल कब बनी है इनकी, जब इनका रो स्कोर, ये रो स्कोर है यहाँ पे, रो स्कोर इनका पैंसठ से लेकर सत्तर आ रहा है, पैंसठ से लेकर सत्तर आ रहा है। और देख लेते हैं एग्जाम्पल 84, एग्जाम्पल देखो 84, सीरियल नंबर 84 देखो, ये रहा आप लोगों का सीरियल नंबर, आप लोग 84 देख पा रहे होंगे। हालांकि इन्होंने नाम लिख दिया यहाँ पे, मुकेश नाम नहीं होना चाहिए, यहाँ पे हुबली होना चाहिए आप लोगों को, यहाँ पे इन्होंने कोई बात नहीं, कोई नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो ये सीरियल नंबर चौरासी देखो आप लोग, सेकंड शिफ्ट में एग्जाम था, ग्यारह अक्टूबर को एग्जाम हुआ और देखो परसेंटाइल देख पा रहे होंगे यहाँ पे। तो आप लोग ध्यान से देखो, ये मैं दिखाना चाहता हूँ आप लोगों को यहाँ पे, ये बहुत ही अच्छा है सीरियल नंबर एग्जांपल है। सीरियल नंबर आप लोग चौरासी देखो और इसमें आप लोग जनरल कैटेगरी को देखो तो इसके इसके जो रो स्कोर आ रहे हैं साठ से पैंसठ इसके रो स्कोर आ रहे हैं। और आप लोग अपनी आंखों से देखो इसकी परसेंटाइल देखो कितनी अच्छी है, नाइन्टी प्लस परसेंटाइल है, देखो नाइन्टी प्लस परसेंटाइल है। तो इसका तो भाई साहब फिजिकल में भी पक्का और यहाँ पे आप लोगों को इसका सब जगह पक्का पक्का है, इसका नौकरी पक्की है इसके लिए, ये मान के चलो आप लोग यहाँ पे, क्योंकि जो परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन हो रहा है तो आप लोग सोचो जिनका यहाँ पे, मैं तो यहाँ पे कट ऑफ की पचास की बात कर रहा हूँ, इनके तो रो स्कोर यहाँ पे साठ से पैंसठ आ रहे हैं। जब परसेंटाइल नॉर्मलाइजेशन होगा तो इनका तो सिलेक्शन पक्का धरा है। और, और देख लेते हैं यहाँ पे टू एट्टी फाइव भी देख लेते हैं, यहाँ पे दो सौ पिचासी देखो आप लोग, दो सौ पिचासी मैं लाता हूँ, दो सौ पिचासी लाता हूँ, दो सौ पिचासी वीडियो में बहुत मेहनत हो रही है तो आप लोग सपोर्ट जरूर कर देना। ये सिर्फ आपका ही प्यार है जिसकी वजह से मैं आप लोगों को यहाँ पे, आप लोगों को यहाँ पे इतना अच्छा कंटेंट दे रहा हूँ और काफी अच्छे तरीके से बताने की कोशिश कर रहा हूँ। तो दो सौ पिचासी आप लोगों का किधर है, दो सौ पिचासी ये रहा आप लोगों का, दो सौ पैंसठ, दो सौ छियासी और दो सौ पिचासी ये रहा। दो सौ पिचासी पे आप लोग देखो, ये आप लोग अपनी आंखों से देखो, जनरल कैटेगरी है, पचपन से साठ नंबर आ रहे हैं, पिचहत्तर से अस्सी परसेंटाइल मिल रही है। छह अक्टूबर का एग्जाम दिया था। और एग्जाम्पल देखो काफी सारे दिखा देता हूँ मैं आप लोगों को, two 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 three three देखो आप लोग यहाँ पे, दो सौ तैंतीस देखो, दो सौ तैंतीस आप लोगों का, दो सौ तैंतीस ये रहा, दो सौ तैंतीस, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ, दो सौ चालीस, दो सौ तैंतीस ये रहा आप लोगों का, दो सौ तैंतीस ये रहा। सीरियल नंबर दो सौ तैंतीस देखो, हुबली सेकंड शिफ्ट आप लोगों को छह अक्टूबर, पिचहत्तर से लेके सत्तर से लेके पिचहत्तर परसेंटाइल और चालीस से लेके पैंतालीस। अब आप ध्यान से देखो, अब मैंने कहा था ना आप लोगों से यहाँ पे, आप देखो खुद देख लो अपने यहाँ पे छह अक्टूबर का इसका देखो जनरल कैटेगरी का है, चालीस से पैंतालीस नंबर आ रहे हैं, मतलब चालीस से लेके पैंतालीस से लेकर। अब ये, ये देखने के बाद में आप लोग खुद ही सोचेंगे यहाँ पे जनरल कैटेगरी है इसकी, एक तो चालीस से लेके पैंतालीस नंबर आ रहे हैं इसके, और परसेंटाइल देखोगे तो आप लोगों के होश उड़ जाएंगे यहाँ पे, सत्तर से लेके पिचहत्तर परसेंटाइल। ऐसा क्यों? वो मैंने ऐसा इसलिए क्योंकि मैंने यहाँ पे समझाया था, इसका जो एग्जाम हुआ है छह अक्टूबर को एग्जाम हुआ है और छह अक्टूबर को यहाँ पे hubli zone का एग्जाम था और hubli zone का एग्जाम था, तो छह अक्टूबर के यहाँ पे hubli zone का एग्जाम था। और जो छः, छः तारीख की जो शिफ्ट आई थी ना वो इतनी टफ I थी, बच्चों को यहाँ पे पानी पिला दिया। अब पानी पिला दिया, अब तो यहाँ पे पानी पिलाया तो आप खुद ही देख लो, यहाँ पे पानी पिलाए जब भी तो इसके चालीस से लेकर पैंतालीस है, या तो इसके इकतालीस नंबर होंगे या इसके बयालीस होंगे, तो इसकी परसेंटाइल कितनी बनी है, सत्तर से लेकर पिचहत्तर परसेंटाइल बनी है। तो आप लोग यहाँ पे होश उड़ गए होंगे ना, देखें और देख लेते हैं यहाँ पे, ये तो आप लोगों की यहाँ की जनरल कैटेगरी होगी।
ये तो आप लोगों की जनरल कैटेगरी होगी। और देख लेते हैं आप लोगों का ओबीसी कैटेगरी को और देख लेते हैं। तो ओबीसी कैटेगरी कैटेगरी को देख लेते हैं, हम सीरियल नंबर चलते हैं 255 पे, ओबीसी कैटेगरी को देख लेते हैं थोड़ा बहुत, फिर ओबीसी को भी देख लेते हैं और दो तीन और कैटेगरी बची उनको भी देख लेते हैं, फिर वीडियो खत्म करते हैं आप लोगों का। तो 200 आप लोगों का ओबीसी का, तो ओबीसी के लिए आप लोग यहाँ पे ओबीसी कैंडिडेट देख रहे हैं हम लोग दो सौ पिचासी, दो सौ पिचासी क्या दो सौ पचपन देख लेते हैं, दो सौ पचपन आप लोगों का, दो सौ उनतीस ये आप लोगों का, दो सौ तैंतालीस ये आप लोगों का, दो सौ पचपन ये रहा, नीचे नीचे है दो सौ पचपन आप लोगों का, ये रन मिल गया मिल गया। तो दो सौ पचपन आप लोग देख पा रहे होंगे कितने हैं ओबीसी कैंडिडेट है, पचपन से साठ आ रहे हैं, सत्तर से लेकर पचहत्तर परसेंटाइल। और देखते हैं आप लोगों का दो सौ चौंतीस भी देख लेते हैं, दो सौ चौंतीस नीचे आएगा, नीचे क्या ऊपर आएगा दो सौ चौंतीस आप लोगों का, सैंतीस ये रहा और तो चौंतीस ऊपर होगा इसका, चौंतीस ऊपर होगा। तो दो सौ चौंतीस आप लोग देख लो ओबीसी कैंडिडेट है, पचास से पचपन रो स्कोर आ रहे हैं, साठ से लेके पैंसठ से लेके सत्तर परसेंटाइल बन रही है। और देखो आप लोग अपनी आंखों से एक बार देख लेते हैं, दो सौ बीस देख लेते हैं। तो दो सौ बीस देखने के लिए ऊपर चलते हैं, ये एक सौ तिरानवे हो गए, नीचे चलते हैं दो सौ बीस ये रहा। तो दो सौ बीस में आप लोग अपनी आंखों से देखो यहाँ पे दो सौ बीस सीरियल नंबर, ओबीसी कैटेगरी है, पचपन से साठ नंबर, पैंसठ से लेकर सत्तर परसेंटाइल बन रही है। और देख लेते हैं आप लोगों को यहाँ पे एससी कैटेगरी का देख लेते हैं आप, ये तो हो गए एससी के ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के देख लेते हैं। तो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के देखने के लिए हम लोग क्या क्या करते हैं, दो सौ चौंसठ चलते हैं, दो सौ चौंसठ देखते हैं। तो दो सौ चौंसठ तो आप लोग देख पा रहे होंगे यहाँ पे। पहली बात तो मैं बता दूं, ये पूरी की पूरी लिस्ट में ई जो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी है ना वो बहुत ही कम है यहाँ पे, बहुत ही कम बच्चे हैं यहाँ पे, क्योंकि जब ये फॉर्म भरे गए थे पहले तो ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट सबके पास नहीं था, जिसकी वजह से यहाँ पे फॉर्म कम लगे और यहाँ पे कट ऑफ भी आप लोगों की कमी जाएगी। तो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी पचपन से साठ नंबर, अस्सी से लेकर पिचासी परसेंट आप लोग देख पा रहे होंगे ना, अस्सी से लेकर पिचासी परसेंट क्यों? क्योंकि इनकी शिफ्ट मॉडरेट या टफ होगी, तभी तो इतनी इतने ज़्यादा नॉर्मलाइजेशन में मार्क्स बढ़ रहे हैं। तो ये होगा आप लोगों का ई डब्ल्यू एस कैटेगरी। अब देख लेते हैं आप लोगों का एस सी कैटेगरी। तो एस सी कैटेगरी की बात करूं मैं यहाँ पे तो दो सौ तिरसठ देखो आप लोग यहाँ पे दो सौ तिरसठ देखो, तो एससी कैटेगरी आप लोग दो सौ दो सौ तिरसठ देखो, एससी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पे, एससी कैटेगरी की बात कर रहा हूँ, एससी कैटेगरी की, फिर एसटी की भी बात कर लूँगा। पहले मैं बात कर लेता हूँ एससी कैटेगरी की। तो एससी कैटेगरी आप लोग ध्यान से देखो, दो सौ तिरसठ देखो, सीरियल नंबर दो सौ तिरसठ का है आप लोगों का। अरे इसमें मिल जाता रे, मिल जा, बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया। तो दो सौ तिरसठ में आप लोग देख पा रहे होगे एससी कैटेगरी है, पचपन से साठ नंबर आ रहे हैं, सत्तर से लेकर पचहत्तर परसेंटाइल है। और आप लोगों का दो सौ बयालीस भी देख लेते हैं, दो सौ बयालीस आप लोगों का, दो सौ उनतालीस, दो सौ बयालीस में आप लोग देख पा रहे होगे एससी कैटेगरी है, पचपन से साठ नंबर है, अस्सी से लेकर पचासी परसेंटाइल है। ग्यारह अक्टूबर का एग्जाम हुआ, सेकंड शिफ्ट में हुआ था। अब देख लेते हैं एसटी कैटेगरी का, एसटी कैटेगरी का भी देख लेते हैं। तो एसटी कैटेगरी का आप लोग ध्यानपूर्वक देखने की कोशिश करो, तो ये आप लोगों का सीरियल नंबर आप लोगों को वन एक सौ दस देखना है, सीरियल नंबर, सीरियल नंबर आप लोगों को एक सौ दस देखना है, सीरियल नंबर आप लोगों को एक सौ दस का है, ये रहा आप लोगों का नहीं ऊपर गया सीरियल नंबर आप लोग एक सौ दस देखो, ये रहा आप लोगों का एक सौ दस, ये रहा एक सौ सात, ये रहा एक सौ दस, ये रहा, आप लोग देख पा रहे होगे यहाँ पे। ये तो आप लोगों की कैटेगरी अलग चल गई, यहाँ पे ओबीसी कैटेगरी है, यहाँ पे एसटी कैटेगरी ये रहा, यहाँ पर होगा।
आप लोग देख पा रहे होगे यहाँ पे। तो ये इसका तो पता नहीं डाटा कहाँ है इसका यहाँ पे, हालांकि इस, इस पीडीएफ के अंदर काफ़ी ज़्यादा टाइम लगेगा ढूंढने के लिए, वीडियो लंबी हो जाएगी यहाँ पे। तो ये सारा कुछ था जिसको मैंने आप लोगों को बताने की कोशिश करी, यानी कि आप लोग देख पा रहे होगे मैंने आप लोगों को जनरल का भी है ना यहाँ पे परसेंटाइल बताया, ओबीसी का भी परसेंटाइल बताया, ईडब्ल्यूएस का भी परसेंटाइल बताया, और एससी का भी बताया, और एसटी का भी बताया। हालांकि एसटी का मैंने नहीं बताया यहाँ पे, पर इसी लिस्ट के अंतर्गत है, उनका भी इस तरह से होगा। तो आप लोग देख पा रहे होगे पांचों कैटेगरी की जो कॉमन कॉमन कैटेगरी आप लोगों के पांचों जनरल, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, एससी, एसटी, इनके जो कट ऑफ मार्क्स निकल के आ रहे हैं, इनके इनके जो रो स्कोर तो कितना है, इनके इनके रो स्कोर तो फाइनल कंक्लूजन पे आ रहा हूं मैं, इनके रो स्कोर तो कितने हैं, इनके यहाँ पे रो स्कोर बन रहे हैं लगभग लगभग यहाँ पे किसी के लेके पचपन साठ बन रहे हैं, किसी के साठ है, किसी के पचास है, तो सबकी परसेंटेज कितनी निकल के आ रही है लगभग लगभग यहाँ पे किसी के अस्सी पचासी परसेंटेज आ रही है, किसी की सत्तर परसेंटेज आ रही है। कहने का मतलब है आप लोगों के यहाँ पे अगर आप लोगों की परसेंटाइल सिक्सटी फाइव प्लस आ रही है तो आप लोग सेफ हो, और सत्तर प्लस है तो स्टार्ट कर दो रनिंग, और अस्सी प्लस है तो सब कुछ कर दो यहाँ पे, आप लोगों को यहाँ पे आराम से सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये सारा कुछ अपडेट था जो मुझे आप लोगों को बताना था, और आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ ये जो मैंने समझाया आप लोगों को समझ में आया या नहीं आया, और नहीं आया समझ में तो नीचे कमेंट कर सकते हो, और थोड़ी सी वो मेहनत करिए यार, उसको लाइक वाइक कर देना, कुछ कर, करते हो ना वो क्या करते हैं। मिलते हैं जल्दी अपने एक अच्छे से नेक्स्ट वीडियो के साथ।